बिजली चोरों पर कार्रवाई का एक्शन प्लान हम आपको बताएँगे। एडीजी power Corporation ने टारगेट दिया है। एडीजी power Corporation ने टारगेट क्या दिया है वो भी आपको बता रहे हैं। एंटी पावर थेफ्ट थानों को टारगेट दिया गया है। दो लाख एफआईआर कराने का टारगेट दिया गया है, यानी इन्हें कहा गया है कि आपको दो लाख एफआईआर हर हाल में कराना है। साल 2019-20 में एफआईआर का टारगेट दिया गया है, यानी ये शुरू होता है अब से और 2020 तक एक लाख एफआईआर कराएगा बिजली चोरी प्रवर्तन दल। अब देखिए ना, ये बात मन बहलाने वाली हो गई, चूँकि ग्यारह हजार करोड़ रुपए बकाया है सरकारी महकमों पर, उनसे ना वसूलने के बजाय मन बहलाने वाली बात की जा रही है बिजली विभाग की तरफ से। चूँकि ग्यारह हजार करोड़ रुपए सरकारी ऑफिसेज में पेंडिंग पड़े हैं, उनसे नहीं वसूले जा रहे हैं। ठीक है अनूप, ये प्रक्रिया ठीक है, सकारात्मक प्रक्रिया है कि एक साल के भीतर इतने लाख लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराइए, लेकिन उन लोगों पर कार्रवाई कब होगी जो सरकारी ऑफिसर हैं, सरकारी दफ्तर हैं और बिजली विभाग का ग्यारह हजार करोड़ रुपए बचा है।
देखिए, बिल्कुल आपको बता दूँ कि Uttar Pradesh में जिस तरह से लगातार बिजली को लेके लेकर के जो समस्याएँ सामने आ रही थी, तो ये जब पूरा जो है इस पे जब पूरा अभियान चलाया गया, पूरा काम किया गया, तो जो सूची जो तैयार की गई उसमें बड़ी संख्या में ऐसे लोग भी हैं जो पावरफुल हैं और तमाम ऐसे लोग हैं जिन्होंने लगातार बिजली का का जो है इस्तेमाल तो किया है, लेकिन अभी तक जो है विभाग को पैसा नहीं चुकाया। तो यही वजह है कि इसको देखते हुए जो power Corporation के एडीजी हैं कमल सक्सेना, उनकी तरफ से जो है आदेश जारी किया गया है कि Uttar Pradesh में तकरीबन 40 ऐसे थाने हैं जहां पे पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है, यानी इंस्पेक्टर तैनात किए गए हैं जो पुलिस विभाग के के साथ मिल करके, यानी जो बिजली चोरी के लिए जो बनाई गई जो टीम है उसके साथ मिल करके तकरीबन 2 लाख एफआईआर जो है दर्ज कराने का जो लक्ष्य रखा गया है, यानी 1920 इन दो सालों में 2 लाख मुकदमे दर्ज कराने का आदेश दिया गया है। और सभी को साफ तौर पे आदेश दिए गए हैं कि बिजली को लेकर के सख्त कार्रवाई करनी होगी, क्योंकि जिस तरह से लगातार ये पूरा जो विभाग है वो घाटा झेल रहा है, तो उसको कैसे जो है पूरा करना है, कैसे पूर्ति करनी है, यही वजह है कि इस तरह का आदेश जारी किया गया है। जो प्रदेश के 40 थाने बनाए गए हैं उसमें जो है एंटी पावर जो थेफ्ट थाने हैं वहां पे इंस्पेक्टर तैनाती कर दी गई है। इसके अलावा जो बिजली परिवर्तन दल है उसके साथ राजस्व की टीम को भी जो है साथ में रहने का आदेश दिया गया है, ताकि जब ये पूरा जो अभियान चले और इस तरह के जो पूरे जो नियम जो कानून जो है उसको उसके तहत जो ये पूरी प्रक्रिया चालू करनी है उसमें जो है राजस्व की टीम भी साथ रहेगी। और ये बड़ी आज की खबर है कि तकरीबन 2 लाख मुकदमे जो है दर्ज करने का जो आदेश जो है एडीजी power Corporation कमल
अनूप, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, बड़ी खबर है, इसमें कोई संदेह नहीं है। मैं एक चीज ये भी जानना चाहता हूं कि ये जो 40 थानों में तैनात किए जाएंगे इंस्पेक्टर, ये Uttar Pradesh सरकार के होंगे या बिजली विभाग द्वारा नियुक्त किए गए इंस्पेक्टर होंगे?
देखिए, बिल्कुल आपको बता दूं कि एडीजी power कारपोरेशन ने जिस तरह से आदेश जारी किया है, यानी बिजली विभाग की जो अपनी टीम है वो तो रहेगी रहेगी, इसके अलावा जो इन इस पूरे अभियान में जो पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं, यानी जो इंस्पेक्टर लेवल के जो वहाँ पे पुलिसकर्मी तैनात किए जाएंगे, वो अब इस पूरे अभियान में जो है साझा अभियान चलाएंगे। और तकरीबन दो लाख जिस तरह से एफआईआर दर्ज करने का आदेश दिया गया है, तो ये माना जा रहा है कि जब ये कार्रवाई पूरी जो मुकम्मल होगी और इसमें तेजी आएगी तो कहीं ना कहीं जो बिजली चोरी के जो मामले जो सामने आ रहे थे उस पर लगाम लगेगी। इसके अलावा जिस तरह से घाटा झेल रहा है बिजली विभाग, उसकी भी कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक जो है पूर्ति की जा सकेगी। लेकिन सवाल इसमें हालांकि अभी भी खड़ा होता है कि जो तमाम बड़े बकायदार हैं, जो पावरफुल हैं, जिनके ऊपर बिजली विभाग के जो अधिकारी हैं, जो टीमें हैं, जो टीमें बनाई जाती हैं, वो हाथ डालने से कहीं।
बिल्कुल, यानी अनूप ये बहुत क्लियर कह रहे हैं। अनूप, आपका बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए कि अब टारगेट दे दिया गया है दो लाख एफआईआर का। वाराणसी की पुलिस ने शराब तस्कर पुलिस वालों का भांडाफोड़ किया है। ये पुलिस वाले पड़ोसी राज्य बिहार में शराब की तस्करी करते थे। जांच के बाद रामनगर के थानाध्यक्ष समेत चार।